Hello everyone, tasty food and lifestyle with Utkarsha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं utkarsha और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं mirror glaze cake की रेसिपी। जी हाँ फ्रेंड्स, ये जो mirror glaze cake है बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और साथ ही साथ इसे बहुत ही आसानी से आप इसे घर पर बना सकते हैं। और ये जो mirror glaze cake की जो मैंने आइसिंग की है उसके लिए ना ही मैंने जिलेटिन यूज़ किया है और ना ही अगर अगर, तो बहुत ही आसानी से आप इस cake को बना सकते हैं घर पर और बहुत ही टेस्टी cake बनकर आपकी तैयार होगी। तो चलिए बिना देर किए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ पास में बेल आइकन है उसे भी ऑन कर लें। अब हम क्या करेंगे, cake टिन ले लेते हैं और cake टिन को अच्छे से हम ग्रीस कर लेंगे। cake टिन के बेस को और साइड्स को हम अच्छे से ग्रीस करेंगे। उसके बाद ऊपर से हम डाल देंगे बटर पेपर और बटर पेपर को भी हम ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस करने के लिए आप मेल्टेड बटर या फिर ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और cake टिन के बेस और साइड्स दोनों को ही अच्छे से ग्रीस करें ताकि cake जो है इजीली बाहर आ सके। और ये cake टिन रेडी हो गई। अब हम बैटर तैयार करते हैं। बैटर के लिए हम सबसे पहले वन फोर्थ कप ऑयल ले लेते हैं या फिर मेल्टेड बटर ले लेंगे और हाफ कप पाउडर शुगर, यानी अगर आपके पास पाउडर शुगर ना हो तो आप पीसी हुई चीनी भी यूज़ कर सकते हैं। चीनी को पीस करके ले लें। तो यहाँ पर हाफ कप हम पीसी हुई चीनी ले लेते हैं और इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप ये है कि अब हम इसमें मैदा डालेंगे और मैदा ऐसे हमें डायरेक्ट नहीं डालनी है, इसे छान करके ही लें। तो इसे हम छान करके ही लेंगे, इससे cake बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी बनती है। तो यहाँ पर मैंने वन कप मैदा लिया है, हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा लिया है और वन टीस्पून बेकिंग पाउडर लिया है। इन तीनों को हम अच्छे से छान लेंगे। इससे cake में एरिएशन आते हैं और cake बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी बनकर तैयार होगी। तो इसलिए मैंने बोला इस स्टेप को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। उसके बाद इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। अब हम इसमें दूध ऐड करते जाएंगे, थोड़ी-थोड़ी करके इसमें दूध ऐड करें और दूध जो है वो बिल्कुल ठंडी नहीं होनी चाहिए, रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए। तो दूध जो है वो रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए, तो वैसे ही दूध यूज़ करें आप और एक ही डायरेक्शन में ऐसे मिक्स करते जाएं। तो थोड़े-थोड़े दूध हम इसमें ऐड करेंगे और लम्स फ्री बैटर तैयार करेंगे और बिल्कुल एक ही डायरेक्शन में इसे मिक्स करेंगे। तो ये बैटर हमारी रेडी हो गई है। अब इसमें हम एसेंस डालेंगे। आप अपनी मनपसंद की कोई भी एसेंस डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे बटर स्कॉच की एसेंस यूज़ कर रही हूँ। अगर घर में नहीं हो तो आप विदाउट एसेंस भी आप इस cake को बना सकते हैं। तो अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। ये बैटर तो हमारी रेडी हो गई है। अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई को प्री हीट कर लेंगे। मैं ये cake कढ़ाई में सिखा रही हूँ बनाना। पाँच मिनट के लिए प्री हीट करेंगे, नीचे स्टैंड रख देंगे और ढक करके पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे हम प्री हीट होने देते हैं। और तब तक हम इधर क्या करेंगे, बैटर को इस cake टिन में डाल देंगे।
बैटर को मैंने इस cake टिन में डाल दिया है और अब हम इसे टैप कर लेंगे। टैप करने से क्या होता है कि इसमें जो भी एयर बबल्स वगैरह होते हैं वो निकल जाते हैं, एयर बबल्स वगैरह नहीं रहते। तो इसीलिए इस cake टिन को हम एक बार टैप कर लेंगे और अब हम इस cake टिन को प्री हीटेड कढ़ाई में डाल देंगे। डायरेक्ट कढ़ाई में बिल्कुल भी ना इसे रखें। cake टिन को हमें किसी चीज़ पर रखना है। ये तो मैंने स्टील की स्टैंड ली है या फिर आप स्टील की छोटी सी प्लेट ले सकते हैं, उस पर भी रख सकते बना सकते हैं। डायरेक्ट नहीं रखना हमें कढ़ाई में। उसके बाद हम ढक करके लो फ्लेम पे इसे cake को बेक होने देंगे और लगभग 35 मिनट के लिए हम बेक कर लेंगे। और 35 मिनट में मेरी ये cake बिल्कुल रेडी हो गई है। 35 मिनट मैंने बेक किया है। cake रेडी हुई है या नहीं ये कैसे हम चेक करते हैं, ये टूथपिक से या फिर नाइफ़ ले लेंगे और उसे बिल्कुल सेंटर में डाल देंगे। उसके बाद अगर cake इस पर चिपक रही हो तो इसका मतलब ये होगा कि cake जो है भी कच्ची है। लेकिन ये cake देख सकते हैं आप मेरी बिल्कुल रेडी हो चुकी है क्योंकि जो टूथपिक है वो बिल्कुल क्लीन आ रही है। It means कि cake मेरी बेक हो चुकी है। तो अब इस cake टिन को हम बाहर निकाल देंगे और इसे हम अच्छे से ठंडे होने के लिए छोड़ देंगे। अगर टूथपिक पे या नाइफ़ पे cake आपकी चिपक रही हो तो पाँच मिनट के लिए बेक और होने दें cake को, उसके बाद फिर चेक करें। और अब ये कंप्लीट ठंडी हो चुकी है तो इस तरीके से हम नाइफ़ से साइड से इस तरीके से कर लेते हैं और cake को अब हम बाहर निकाल देंगे। अगर आप गर्म cake को ही बाहर निकालेंगे तो उससे क्या होगी, cake आपकी टूट सकती है। तो cake जब कंप्लीट ठंडी हो जाए उसके बाद ही इसे निकालें। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट cake बनकर तैयार हो गई है, बिल्कुल सॉफ्ट स्पॉन्जी cake बनकर तैयार हुई है। और इस cake को अब हम रेफ्रिजरेट करेंगे, फ्रीज़र में रखेंगे हम 10 मिनट के लिए। 10 से 15 मिनट के लिए फ्रीज़र में इस cake को हम रख देंगे। फ्रीज़ में नहीं रखना है, फ्रीज़र में रखना है 10 से 15 मिनट के लिए। और तब तक इधर हम क्या करेंगे, आइसिंग तैयार करेंगे। तो आइसिंग के लिए मैंने लिया है यहाँ पे वन फोर्थ कप मैदा और हाफ कप मैंने लिया है मिल्क पाउडर और पीसी हुई चीनी यानी शुगर पाउडर लिया है मैंने हाफ कप। इन तीनों को हम एक बार मिला लेते हैं और अब इसमें हम पानी डालेंगे और पानी डाल करके हम इसको बिल्कुल स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करें, बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं होनी चाहिए। तो लम्स फ्री से तैयार करनी है हमें। तो लगभग यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ कप जितने पानी, ऑलमोस्ट थ्री फोर्थ कप जितने पानी मैंने इसमें यूज़ किया है। और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे, बिल्कुल भी लम्स नहीं होनी चाहिए। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब हम इसे रख देंगे गैस पर लो फ्लेम पे। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है, लम्स भी नहीं है इसमें। तो अब हम इसे रख देते हैं गैस पे बिल्कुल लो फ्लेम पे।
तो सबसे पहले हम लो टू मीडियम फ्लेम रखेंगे, उसके बाद हम फिर इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे रख देंगे और कंटिन्यूसली इसे चलाना है ताकि ये नीचे से जले नहीं। और तीन से चार मिनट से ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाने हैं। तो तीन से चार मिनट तक ही इसे हमें पकाएं, पकाना है। और ये देख सकते हैं आप, ये जो है थिक होती जा रही है। तो बस तीन से चार मिनट ही इसे पकाएं बिल्कुल लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए। और जब तीन से चार मिनट हो गए हैं तो अब हम इसे निकाल लेंगे। और इसमें साथ ही मैंने वन टीस्पून बटर भी डाल दिया है, वो वीडियो में स्किप हो गई है दिखाना। और अब हम इसे छान लेंगे। ये छानना भी इसे इंपॉर्टेंट है ताकि लम्स वगैरह इसमें बिल्कुल भी ना रहे और बिल्कुल स्मूथ सी आइसिंग निकले। तो इसके लिए हम इसे छान लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे कलर, जो भी आपको जैसे भी जिस कलर में आप बनाना चाहते हो। तो यहाँ पर मैंने येलो कलर डाला है और इसे मैं मिक्स कर रही हूँ, बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स कर रही हूँ मैं, नीचे तक नहीं, नीचे थोड़ी सी मैंने वाइट ही रहने दिया है हल्के से, और ऊपर से ऑरेंज कलर मैं डाल रही हूँ। तो आप जिस भी कलर में इसकी आइसिंग करना चाहें वो वो कलर आप यूज़ कर सकते हैं। और ये जो ऑरेंज कलर मैंने डाला है इसे बिल्कुल ऊपर से हल्के हाथों से मिक्स किया है। अब इस तरीके से हम cake ले लेंगे और ऊपर से हम इस, इस आइसिंग को ऊपर से डालेंगे इस तरीके से बिल्कुल। और देख सकते हैं आप ये कितनी शाइन कर रही है और बहुत ही परफेक्ट टेस्टी cake बनकर तैयार हो जाती है। इस तरीके से आप इसकी आइसिंग कर सकते हैं। ये mirror glaze cake आपकी बनकर तैयार हो गई है। और देखिए जो मैंने पूरे ये जो येलो कलर डाला था बिल्कुल नीचे तक नहीं डाला था, इसलिए इसकी थोड़ी सी वाइट पोर्शन भी आ गई है। और बस दो मिनट के लिए हम ऐसे cake को छोड़ देंगे। उसके बाद दो मिनट के बाद इसे प्लेट पर रख लेंगे और इसे डेकोरेट कर लेंगे। जो भी मन है आप कुछ भी बॉल से वगैरह से स्प्रिंकल करके आप डेकोरेट कर सकते हैं या फिर ऐसे भी cake को एंजॉय कर सकते हैं। तो ये mirror glaze cake जो है बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है, बहुत टेस्टी लगती है। एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और पसंद आई हो मेरी आज की रेसिपी तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि जो भी मैं लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब इस cake को मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ और ये देख सकते हैं आप कितनी अच्छे से cake शाइन भी कर रही है। तो बन गई ना mirror glaze cake बिना जिलेटिन बिना अगर अगर के, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक बार आप इस cake की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए मैं कट करके भी आपको दिखा रही हूँ, तो शाइन कर रही है ना बिल्कुल। तो ये mirror glaze cake बनकर तैयार है। टेस्टी से mirror glaze cake को आप एंजॉय करें, बनाएं किसी भी ओकेज़न में। तो मिलती हूँ फिर किसी नेक्स्ट रेसिपी में या फिर किसी नेक्स्ट व्लॉग में। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you.